ओम नमः शिवाय मित्रों, हर हर महादेव। मैं पंडित Diwwakar Vashisht. आज हम बुध ग्रह के बारे में बात करेंगे। यदि आपकी जन्म कुंडली के अंदर बुध कुंडली के दूसरे घर, दूसरे भाव में यदि बैठे हों तो वह आपके जीवन पर क्या फ़र्क डालेंगे और आपके जीवन में क्या फल प्रकट करेंगे, यह आज आप इस वीडियो को देखकर जान जाएंगे। जन्म कुंडली में कोई भी ग्रह कहीं भी बैठा हो, वह अच्छा या बुरा दोनों में से कोई भी फल प्रकट कर सकता है। तो उस फल को समझकर ही आपको उस ग्रह का उपाय करना चाहिए। पहले ये महसूस करिए कि वह ग्रह आपके लिए शुभ है या आपके लिए अशुभ है। अब जन्म कुंडली के अंदर बुध अगर दूसरे घर में बैठे हों तो कहा गया है कि ऐसा इंसान ब्रह्म ज्ञानी होता है, योगी होता है, कहीं ना कहीं राजा होता है और ऐसा इंसान मतलब परस्त भी होता है। ये शुभ फल बताए गए हैं कि राजा, योगी और ब्रह्मज्ञानी यानी कि बहुत ज्ञानवान व्यक्ति और बहुत धनाढ्य व्यक्ति, ये बुध के बारे में कहा गया है शुभ फलों में। लेकिन इसके अशुभ फल के बारे में कहा गया है कि इसी घर के अंदर बुध जब बैठा हो और अशुभ हो जाए तो कहा जाता है कि जिसकी कुंडली में बुध दूसरे घर में बैठा है उसका पिता अगर उसे ये पता चल जाता कि मेरे घर में जो बेटा पैदा होगा, यानी कि ये कुंडली वाला बच्चा पैदा होगा और ये मेरी मौत का कारण बनेगा या मेरी तबाही का, मेरी परेशानी का कारण बनेगा, तो फिर वह बेटा पैदा होने की दुआ ही नहीं मांगता। यानी कि इतना बुरा फल प्रकट कर देता है दूसरे भाव का बुध। शुभ और अशुभ को पहचानना है। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि कौन सी राशि में बैठा हो तो शुभ अशुभ। राशि को कुछ समय के लिए भूल जाइए, वरना ये विषय ज्योतिष सीखने वाला हो जाएगा। आप केवल और केवल इतना याद रखिए कि आपका बुध कुंडली के दूसरे भाव में बैठा हो और फिर जहाँ जो मैं बता रहा हूँ उन फलों को मैच करके देखिए कि आपसे शुभ फल मैच हो रहे हैं या अशुभ फल आपसे मैच हो रहे हैं। यदि अशुभ फल मैच हो रहे हैं तो उपाय कीजिए और शुभ फल यदि आपसे मिल रहे हैं तो बुध आपका शुभ है।
तो यही आपको समझना है। तो आइए स्टार्ट। अब जिसकी जन्म कुंडली में बुध दूसरे घर में बैठे हों वो व्यक्ति किस्मत वाला होगा या खराब किस्मत वाला होगा, इसकी सबसे पहली जानकारी इस बात से मिलेगी कि उस व्यक्ति का माथा देखिए। आप अपना माथा देखिए, यदि आपका बुध कुंडली के दूसरे घर में बैठा है, यदि आपका माथा एकदम उभरा हुआ और चौड़ा, यानी कि बहुत से लोगों के बाल यहाँ से शुरू हो जाते हैं, ठीक है ना, ऐसा माथा नहीं, चौड़ा माथा, जितना ज़्यादा चौड़ा माथा, उभरा हुआ माथा आगे की तरफ एकदम लगे कि हाँ ये बहुत साफ स्पष्ट और चौड़े माथे वाला व्यक्ति है, ऐसा व्यक्ति किस्मत वाला होता है जब उसकी कुंडली में बुध दूसरे घर में बैठे हों। लेकिन ऐसा व्यक्ति जो होता है ना, वो मस्त मौला होता है, अपनी ही अपनी ही दुनिया में खोए रहने वाला, यानी उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि दुनिया में कोई उसके लिए क्या कह रहा है, उसे केवल अपने आप से मतलब होता है कि इसको कहा गया है ना कि मतलब परस्त, यानी कि उसको क्या चाहिए इस बात से उसे मतलब है। कहा जाता है, एक मुहावरा है कि अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता। <laughs> एक मुहावरा है, ये मुहावरा ठीक बैठता है बुध दूसरे घर वाले के लिए, क्योंकि वो किस्मत वाला व्यक्ति होता है। अपने पिता के लिए तो वो किस्मत वाला नहीं होता, पिता पैसे वाले हों उसके, लेकिन उसके बाद भी वो अपने पिता के लिए लकी नहीं साबित होता। अपने पिता की धन दौलत को तो वो गवा देता है, लेकिन कहीं ना कहीं स्वयं पैसे वाला हो जाता है, अमीर हो जाता है, लेकिन सुनता किसी की नहीं, सिर्फ अपने मन की करने वाला व्यक्ति होता है, ठीक है ना। ये दूसरे भाव के बुध की निशानी है। जो लोग बुरी सोच वाले होते हैं और इस व्यक्ति को पता चल जाए कि ये व्यक्ति मेरे बारे में बुरा सोचता है या गलत नीयत वाला व्यक्ति है, ऐसे व्यक्ति के साथ वो संबंध नहीं रखता, उससे दूरी बना लेता है और अपने शत्रुओं को मजा चखाने वाला होता है, यानी शत्रुओं को कहीं ना कहीं वो निपटा देता है, अपने रास्ते से हटा देता है, ठीक है। शत्रु उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाते। लेकिन जो और लोग होते हैं, जैसे कि उससे भी ज़्यादा धनाढ्य व्यक्ति, उनके संग उसका उठना बैठना हो जाता है और उनको तारने वाला हो जाता है, यानी कहीं ना कहीं खुद को भी लाभ होता है उसे और ऐसे लोगों को भी वह लाभ कराता है, इनके साथ संबंध अच्छे रखता है। खुद की ससुराल को भी ये हेल्प करता है और ऐसे व्यक्ति की ससुराल भी पैसे वाली होती चली जाती है विवाह हो जाने के बाद में। तो यहाँ पर ये व्यक्ति लकी होता है। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर याद रखने वाली है कि जितनी भी बातें हमने कही हैं शुभ वाली, यहाँ पर आपको ये देख लेना है कि बुध जन्म कुंडली के अंदर दूसरे घर में अकेले बैठे हों, कोई ग्रह साथ ना बैठा हो, सिर्फ अकेले बुध पर ये सारी बातें अप्लाई हो रही हैं।
ठीक है ना। अगर कोई ग्रह साथ बैठा है तो अप्लाई नहीं होंगी, उसमें दूसरी बातें अप्लाई होंगी जो आगे हम चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर बुध दूसरे घर में अकेला बैठा है तो ससुराल को तारने वाला, अपने साथी लोगों को तारने वाला और कहीं ना कहीं अपने पिता के लिए खराब फल प्रकट करने वाला। जिसका बुध दूसरे घर में बैठा हो, हाजी जवाबी व्यक्ति होगा, यानी कि कोई भी उससे कोई भी बात करे तो तुरंत उसके पास जवाब तैयार है, वो फटाक से आपको जवाब दे देगा और ऐसा समझा हुआ और तीखा जवाब देगा कि सामने वाले की बोलती बंद कर दे। उसकी जुबान में और उसकी कलम में बहुत ताकत होती है, यानी कि जो कह दिया वो एक तरह से ना पत्थर पे बनी हुई लकीर हो गई। तो जुबान में बहुत ताकत होती है और कहीं ना कहीं उसके कलम में बहुत ताकत होती है। जो जुबान किसी को दे देता है उसे निभाता है, जुबान के बहुत पक्के माने जाते हैं ऐसे। दूसरे घर में बुध बैठे हों तो सभी को तारने वाला व्यक्ति, तारने वाला व्यक्ति हो गया। और एक चीज़ समझ लीजिए यहाँ पर कि उसको कभी दिमागी बीमारियाँ नहीं होती, वो दिमाग से कभी कमज़ोर नहीं होता और कभी उसको हाँ, पागलपन, डिप्रेशन इस तरह की शिकायत नहीं मिलेंगी। और ये बातें तभी फलीभूत होंगी जब जन्म कुंडली के दूसरे घर में बुध बैठे हों और जन्म कुंडली का छठा घर और आठवां घर ये खाली हो, इसमें कोई भी ग्रह ना बैठा हो तो। अब पिता की उम्र जो है ना कहीं ना कहीं कम दिखाई दे रही थी बुध के दूसरे घर में बैठने से। पिता की उम्र लंबी हो सकती है उस वक्त जब चंद्रमा जन्म कुंडली के अंदर मजबूत हो, कमज़ोर ना हो। यदि चंद्रमा जन्म कुंडली में आठवें घर में या बारहवें घर में बैठा हो और बुध को हेल्प कर रहा हो तो पिता की उम्र लंबी होती है, या चंद्रमा कुंडली में स्ट्रांग स्थिति में हो तब भी पिता की उम्र लंबी होती है। और ये बुध पिता की उम्र को और पिता के रुपए पैसे को खराब नहीं करता और ना ही कोई कमज़ोरी देता है, ना ही कोई बीमारी पिता को लगाता है। इसके बावजूद भी यदि कोई बीमारी पिता को लग रही है, पिता की उम्र कम रही है, तो इसका कोई और कारण भी बन सकता है, वो कुंडली चेक होने के बाद ही पता चलता है। बुध दूसरे घर में बैठे हों और नवे घर के अंदर बृहस्पति या बारहवें घर के अंदर बृहस्पति बैठे हों तो इज्जत और शोहरत कमाने वाला व्यक्ति, यानी कि उसकी समाज में बहुत प्रतिष्ठा होती है। उसकी जो माँ होती है उसकी उम्र लंबी होती है और माता को सुख प्राप्त होते हैं। इसी के अलावा यदि बुध दूसरे घर में हो और बृहस्पति छठे घर में बैठे हों, अकेले बैठे हों या मंगल के साथ बैठे हों, तो ऐसे में उसकी जो पिता की उम्र कम बताई जा रही थी बुध दूसरे घर के होने की वजह से, वह उम्र अब लंबी रहेगी। लेकिन यहाँ पर हो सकता है, कंफर्म नहीं है, हो सकता है कि मंगल पर बुध का बुरा प्रभाव पड़े। मंगल यानी कि भाई, तो मंगल यहाँ खराब हो सकता है, भाई के सुखों में कमी आ सकती है, भाई के साथ वाद विवाद बन सकते हैं या भाई का सुख ना हो, ये भी हो सकता है। तो ऐसे में बुध का ये प्रभाव देखने को मिलेगा। बृहस्पति छठे घर में होंगे तो बुध जो है वो शुभ फल में जाएंगे और पिता की उम्र को दूसरे घर में बुध बैठे हों और शनि आके बैठ जाएं छठे घर के अंदर, तो शनि के छठे घर में बैठ जाने पर इस व्यक्ति के पिता की उम्र कम आंकी जाएगी, यानी कि पिता की उम्र कम रहेगी, लेकिन ये व्यक्ति खुद अमीर होगा। इसकी माँ की उम्र बहुत लंबी पाई जाती है, तकरीबन ऐसे व्यक्ति की माँ की उम्र 80 साल के लगभग पहुंच जाती है। अब जब शनि इस घर में बैठे हों और बुध दूसरे घर में बैठे हों और शनि छठे घर में बैठे हों, तो ऐसा व्यक्ति अमीर होता चला जाता है और एक दिन बहुत सारी दौलत इकट्ठा कर लेता है। और इस व्यक्ति की जो खुद की उम्र होती है, खुद की आयु होती है, वह भी लंबी होती है और इससे अपने परिवार को पालना पड़ता है, यानी कि परिवार के बहुत सारे सदस्यों की जिम्मेदारी इस व्यक्ति के कंधे पर आ जाती है। तो ये बुध के पॉजिटिव होने की निशानी हमने बताई। अब बुध खराब है, इसके बारे में हम बात करेंगे। दूसरे घर में बुध बैठे हों और उस बुध की खराबी को महसूस करना हो तो सबसे पहले महसूस करिए, कहा जाता है कि बुध जब दूसरे घर में बैठा हो तो एक ऐसी राख जो मुंह को खराब कर दे, यानी कि आपने देखा है कि जब कभी ऐसी जगह से हम जाते हैं जहां बहुत रेत रहती है या बहुत राख होती है जिस जगह पर, और हवा के साथ वो उड़ उड़ के चेहरे पर आती है, तो कैसा हाल हो जाता है, हाल बेहाल हो जाता है। वैसा ही हाल ज़िंदगी का होता है कि उस व्यक्ति के घर वाले उस व्यक्ति के द्वारा बहुत ज़्यादा पीड़ित होते हैं, या वो व्यक्ति भी अपने जीवन में इसी प्रकार का हाल महसूस करता है जैसे कि दुनिया भर की तकलीफ़ें उसके जीवन में चली आ रही हैं। इसी के साथ साथ उसको संतान होने में देरी प्राप्त होती है। संतान यदि उसे प्राप्त हो भी जाए तो खास करके पुत्र संतान, क्योंकि ऐसे व्यक्ति का केतु खराब हो जाता है, तो खास करके पुत्र संतान प्राप्त होने में समस्या आती है, और पुत्र संतान हो जाए तो पुत्र संतान से संबंधित कष्ट उसे देखने को मिलेंगे। तो ये बुध की यहाँ पर खराबी प्रकट हुई। आप महसूस करिए कि आपके साथ बुध की पॉजिटिवनेस है या फिर नेगेटिवनेस है, उसको महसूस करिए। आगे चर्चा करते हैं जब बुध जब खराब होगा तो और क्या-क्या हो सकता है। दूसरे घर में बुध को राजा कहा गया था, राजा जैसा सुख देने वाला, लेकिन जब बुध खराबी पर आ जाए तो कहा जाता है कि हीरे को, हीरा कितना ठोस होता है, हीरे को कलई से काटने वाला, यानी कि रांग, रांग जो होती है उस रांग के टुकड़े से हीरा कट जाए इस तरह से यानी कि अगर आप ऐसा बुध वाला व्यक्ति यदि अमीर घराने में पैदा हो गया, स्वयं भी अमीर है, तो यदि उसको एक शौक चढ़ जाए सट्टा खेलने का, शेयर मार्केट में पैसे लगाने का, ठीक है ना, या ऐसा व्यक्ति ऐसे व्यापार को करने लग जाए जो जुबानी व्यापार होते हैं, शेयर मार्केट जुबानी होती है, सट्टा जो होता है वो जुबानी होता है, ठीक है ना, जिसमें ना कुछ लिया ना कुछ दिया, यानी कि पैसे लगाए आपने और केवल जुबान पर ही सौदा हुआ। ऐसे व्यापार यदि व्यक्ति करने लग जाए तो उसे उसे भिखारी होने से कोई नहीं रोक सकता। ये बुध की बहुत बड़ी खराबी है। यदि आपकी कुंडली में ऐसा योग है और आपको ये लत है तो सावधान हो जाइए। जन्म कुंडली में बुध दूसरे घर में खराबी प्रकट करे तो ऐसे व्यक्ति के पिता की आयु या तो उसकी खुद की आयु के 16 वर्ष से लेकर 21 साल तक उसके पिता की आयु खत्म हो जाएगी, या फिर 34 साल से लेकर 36 साल की जब उस व्यक्ति की उम्र होगी तब उसके पिता का साथ छूट जाएगा। यदि पिता जिंदा हैं और ये आयु कंप्लीट हो चुकी है तो ऐसे व्यक्ति को अपने पिता को जिंदा रखने की कीमत अदा करनी पड़ेगी। यानी कि पिता जितना कमाते हैं पूरे एक साल में, ये व्यक्ति एक साल में उतना पैसा गवा देगा, इतना घाटा कर लेगा, चाहे किसी भी रूप में करे, चाहे व्यापार में घाटा करे या सट्टे में घाटा करे या कोई इसका पैसा दबा ले, कैसे भी मान लो, ठीक है ना। जब ये व्यक्ति, ये ऐसे व्यक्ति का यदि पिता जिंदा है तो ऐसे व्यक्ति के ज़िंदगी में साल में एक बार घाटा होता चला जाएगा और वो अपने पिता को जिंदा रखने की कीमत चुकाता रहेगा, तब उसका पिता जिंदा रहेगा। यानी कि या तो दौलत रहेगी या पिता रहेंगे, दो में से कोई एक चीज रहेगी। बुध बैठे हों कुंडली में दूसरे घर में और उसी वक्त आठवें घर में, नवें घर में, तीसरे घर में या बारहवें घर में, पुनः सुन लीजिए, तीसरे घर में, आठवें घर में, नवें घर में या बारहवें घर में शुक्र बैठा हो, और भी ग्रह बैठे हो मतलब नहीं, शुक्र देखना है कि 3, 8, 9, 12 में शुक्र बैठा हो और ऐसा व्यक्ति अपने घर के अंदर अपनी साली को रखने लग जाए तो ऐसे व्यक्ति को समझ ही नहीं आएगा कि उसके बर्तन में कहाँ छेद है, उसकी कमाई हुई दौलत कहाँ जा रही है। उसका गृहस्थ जीवन भी बर्बाद हो जाएगा और उसकी धन दौलत भी बर्बाद हो जाएगी। तो ऐसे व्यक्ति को अपनी ससुराल से स्पष्ट रूप से यानी कि अपनी साली को अपने घर में नहीं रखना चाहिए जब ऐसी स्थिति बन रही हो तो।
तो दोस्तों, ये थी बुध की। मित्रों, एक बात और समझ लो कि बुध दूसरे घर में हो और आठवें घर में बृहस्पति बैठ जाएं, तो ऐसे समय पर उसके पिता की उम्र तो रहेगी लंबी, लेकिन उसके बाबा की उम्र कम हो जाएगी। ठीक है, तो बाबा का साथ उसको नहीं मिलेगा। अब इसी तरह से चंद्रमा और शनि ये दोनों जन्म कुंडली के बारहवें घर में जाकर बैठ जाएं और बुध दूसरे घर में हो, तो खुद पिता के द्वारा, यानी कि ऐसे व्यक्ति के जो पिता होंगे उनकी खुद की कमाई ना जाने कहाँ चली जाएगी, यानी कि बर्बादी घर में होती रहेगी पैसे की, और समझ नहीं आएगा कि ये पैसे की बर्बादी आखिर हो क्यों रही है। तो इतना बुरा फल मिलता है। और ये बर्बादी कहाँ से शुरू होगी? इस बच्चे की सत्रह साल की उम्र से लेकर, यानी कि जिसकी कुंडली के अंदर बुध दूसरे घर में है, उनकी जन्म कुंडली के हिसाब से जब उनकी उम्र सत्रह साल की होगी, सत्रह से लेकर और पैंतीस साल की उम्र तक ये बर्बादी बरकरार रूप से चलती रहेगी, जब चंद्रमा और शनि बारहवें घर में बैठे हों। तो ये थी बुध के दूसरे घर में बैठने के शुभ और अशुभ फल के बारे में जानकारी। मित्रों, यदि आपकी कुंडली में बुध अशुभ फल प्रकट कर रहे हैं तो आपको दो उपाय करने चाहिए। पहला उपाय, बीच में से यहां से नाक छेदन करवा लीजिए चार से पाँच दिन के लिए और इसमें चांदी का तार डलवा लीजिए, उसके बाद निकाल देना। इसी के अलावा चंद्रमा की चीजें, दूध, चावल, चीनी, दूध, चावल, चीनी या सिर्फ दूध और चावल, ये सब लेकर के आप प्रत्येक सोमवार की सोमवार शिव मंदिर में रखना शुरू कर दीजिए। शिव मंदिर के अलावा आप किसी भी मंदिर में, धार्मिक स्थान में आप इन वस्तुओं को दे सकते हो। ये निरंतर देते जाओ, एक साल तक आप करते जाओ तो आप बुध की इस खराबी से कहीं ना कहीं बाहर आ जाओगे। तो मित्रों, ये दो उपाय हैं जो विशेष फल आपको देंगे। तो अब आपने अच्छे से समझ लिया होगा कि आपका बुध जन्म कुंडली में कैसा है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है और आप यहाँ तक आए हैं तो कमेंट में जाके ओम नमः शिवाय ज़रूर लिखिएगा। कोई सुझाव है या कोई बात आप हमारे तक पहुँचाना चाहते हैं तो कमेंट के माध्यम से आप कह सकते हैं। मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।